सारा लिखान गोवाहाटी के कामख्या मंदिर पहुची और देवी के दर्शन किये उन्होंने इंस्टाग्राइम पर इसकी कुछ तस्वीरे शेयर की जिसके बाद कमेंट सेक्शन में कई यूजर्स ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया फोटोस देखकर यूजर्स करने लगे धर्म को लेकर सवाल कमालार खानने की भविश्यवानी दस साल में हो जाएगा प्रियंका चोप्रा और निक जोनस का तलाक उनका ये ट्वीट काफी वाइरल हो रहा है ऐसा प्रडिक्शन देने की वज़र से उन्हें सोचल मीडिया यूजर्स से काफी फटकार भी जहिलनी पड़ी आमिर खान अपनी मोस्ट अवेटिट फिल्म लाल सिंग चड़ा की शूटिंग में बिजी है वो इस समय लदाक में शूट कर रहे हैं इस बीच आमिर और उनकी टीन पर लदाक में शूटिंग के दौरान प्रडूशन फैलाने के इलजाम लग रहे है एक ट्वीटर यूजर्स ने वीडियो शेयर कर या दावा यूजर्स का आमिर पर फूटा गुसा बीते दिनों मीडिया में आई खबरों की माने तो सैफ अली खान और करीना गपूर खान ने अपने चोटे बेटे का नाम जेह रखा है अब सोशल मीडिया में इस पर लोगों के अपने अपने विचार हैं कुछ लोग ऐसे हैं जो करीना और सैफ को इस नाम के चलते ट्रोल कर रहे हैं विंबल्डन फाइनल्स देखने पहुची प्रियंका चोपड़ा आई ट्रोलर्स के निशाने पर अपने डर्सिंग सेंस को लेकर हुई ट्रोल छे महिने की हुई वामिका विराट कूली और अनुषका शर्मा ने फैंस को दिखाई बेटी की जलक लेकिन नहीं दिखाया बेटी का चहरा अनुषका ने इंस्टाग्राम पर इन तस्वीरों को शेर किया और प्यारा सा कैप्शन लिखा कार्तिक आरियन के नाना का निधन हो गया इस दुखत खबर को कार्तिक आरियन ने अपने इंस्टाग्राम पर शेर किया उन्होंने नाना के साथ अपने बच्चपन की तस्वीर शेर की कार्तिक उनकी गोद में है कार्तिक न लिखा है उमीद करता हूँ किसी दिन मुझ में भी आपके जैसा स्वाग होगा आर आई पी नानू इंडस्ट्री के साथियों और फैन्स ने सांत्वना भी दी है देराज सडकों पर घूमती दिखी शारुखान की बेटी सुहाना unseen تस्वीर सोशल मीडिया पर हुई वाइरल सुहाना खान की दोस्त रायना सोमन ने इंस्टाग्राम पर ये तस्वीरे शेर की है इस पर उन दोनों की दोस्त ने कमेंड कर लिखा ये रात मज़िदार थी जबकि सुहाना ने कमेंड करते होई लिखा सबसे बड़ी लड़ाई की अनकही कहानी रॉंग्टे खड़े कर देता है अजे देवगन की फिल्म भूज दप्राइड ओफ इंडिया का ट्रेलर ये ट्रेलर आज रिलीज हुआ नौरा फते ही सप्राइज पैकेज बनकर उपरी है कहा जा रहा है कि फिल्म में उनका छोटा सा रोल है लेकिन उन छोटे से रोल में भी नौरा ने कमाल की आक्टिंग की फिल्म में संजेदत, शरत केलकर और सोनाक्षे सिनह एहम भूमिका में दिखाई देंगे फिल्म 13 अगस्त को रिलीज होगी रनवीर सिंग से शादी के बाद अब दिपिका पादुकोन को दोबारा प्यार हो गया है हाल ही में दिपिका पादुकोन ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेर करते हुए कैप्शन में लिखा मैं अपनी योगा मैट से प्यार करती हूँ बस इतना ही यही पोस्ट थी